नमस्ते दिल्ली विधान सभा चुनाव कवर करने निकली ललन टॉप की चुनावी टीम इस वक्त सीलंपूर विधान सभा इलाके में है हमारे साथ हैं यहां से कॉंग्रेस के प्रत्याशी चौधरी मतीन एहमद 2015 में हार मिली थी आपको क्या हुआ था 2000 कैसा हुआ था कि मतलब इतने लंबे समय से जीत रहे थे क्या गरबड हुआ तूफान चला था बिजली पानी और वाइफाई का तूफान चला था लोगों को लगा कि यह हमें जादर फायदा होगा इसने जो खासकर हमारी बहने हैं और जो यूथ है वो उनके साथ चला गया विलाके की जिम्मेदा जो लोग थे वो हमारे साथ थी ताइम और दिली में छे लोगों की जो डिपोजिट बची है उसमें हमारा नम भी है अपका नाम है आमादमी पार्टी और बीजेपी दोनों ने इस बार अपने प्रत्याशी बदले हैं हाजी श्राग पिछली बार आमादमी पार्टी के जि अच्छे आदमी थे वो एक तो उनमें थी के वो एजूकेशन उनके पास नहीं थी लेकिन कोई उन पर ब्रेस्टाचार का या उसका कोई आरोप नहीं है विमानदार आदमी थे लोगों को कोई तंग नहीं करते थे और यह जो दोनों मीदवार हैं जो कोसल मिश्रा है वो प हम से बन सका हो हमने काम किया जो आप पालिटी के उम्मीदवार की बात है वो पालिटी का फैसला है जो हमारे जिनका टिकट कटा है उनका आरोप ही है कि यह पैसे लेकर टिकट दिया है मेरा आरोप नहीं उनका आरोप है उन्होंने चैनलों पर बोला है हाजी श्राक का हाज लेकिन पालिटी के अंदूरी मामला हमें उससे कोई नहीं है लेकिन इलाके के लोग उनको भी जानते हैं ची तरह और हमें भी जानते हैं अच्छा देखे इतने लंबे समय तक आप यहां से विधायक रहें फिर कई उसमें बहुत लंबा दोर वो रहा जब आपकी यहां पर दिल्ली में आपकी सरकार थी कांग्रिस की सरकार थी केंद्र में कांग्रिस की सरकार थी 2004 से 2014 तक तो सीलमपूर को क्या उसका फाइदा मिला क्योंकि टशल नहीं था मतलब क्योंकि दिल्ली में तीन इसतर पर काम होते हैं केंद्र है दिल्ली सरकार है और MCD है तो वहां पर क्योंकि केंद्र में आप थे और दिल्ली में भी कांग्रिस की सरकार थी तो क्या ज्यादा फाइद भरतियन तब पार्टी की सरकार थी, 98 में हमारी सरकार आई, यहां यह लोग सारे बैठे हैं, इस इलाके का बुरा हाल था, यहां खरेंजेते, सारके टूटीवी थी, पानी भरेवे थे, कोई सीवर का अंधियाम नहीं था, बिजली का कोई ठीक से सिस्टम नहीं था, हमने सारी सरके बनवाई, उसके बास सीवर डलवाया, बिजली के टास्फ़ार में फुक जाता है, एक अख हफ्ता बिजली नहीं आती थी, बिजली की 24 गंटे एवेलिबिल्टी हुई, 24 गंटे बिजली मिली, उसके अलावाद 200 बैड का होस्पिटल, यहां पर बना, पांच डिस्पे इसके बनवाई, जो स्कूल तीन सेड वे चल ले थे, उन सब को हमने बिल्डिंग में के अनवर्ट करवाई, उनको बिल्डिंग बनवाई, जहां मारा जीरियत महली स्कूल है, उसमें आट साइड के लावाद कोई साइड नहीं थी, महा साइन्स और कॉमर्स हमने चालू यह जो डश्ट बिंते कोड़े जानते बुरा हाल होता था ट्रक बाहर खड़े होती दिरोड जाम होता था हमने उन सब को नाले में बनवाया और ऐसा बनवाया कि ट्रक अंदर जाके उसको भर के लेका आता है पिता हमने सब्सक्राइब जिसना हमारे इदर के मकान बच जाए फिर भी काफी कुछ काम बचा रहे गया मत इन अब ही भी सीलंपूर में जैसे लोग पानी सड़कों पर पानी भर जाना पानी कर पाया तो मैं क्या करूं कि आपका कहना है कि यह सारी कमियां पिछले पांस साल पिर्मपूर की सड़कों ने बनवा पाए बिरमपी रोड ने बनवा पाए जो पुष्टे रोड से पहले जीरो पुष्टे सर बिरमपूरी पुलिया के तक रोड आती हो ऐसा रोड है कि साथ इस जिलेमेन और दिश्ट में कोई ऐसा रोड दिखा ही नहीं देगा इतना बुनियादी जरूरत जो है नागरिक सुविधाएं हैं उनका बहुत ज्यादा अभाव है चस्पा है इस पर एक मार्क है ना कि सीलंपूर बेहत पिछड़ा इलाका है यह आप कहने यह पिछड़ा इलाका है गोंडा में कौन सा हस्पिटाल है बताओ करावल लगर में कौन सा ह बारा सेगंड शिफ्ट में चलते हैं दस बारे स्कूल हमारे में सेडी के हैं डिस्पेंसरियां हैं बरातगर हमारे पास हैं जो अनोत्राइज राका है यह पहले अनोत्राइज का उन्यवस्ति फिर इसको रेगुलाइज किया तो जाफराबात चाहनमांगर में अशी को जग में एक प्रदर्शन निकाला गया एक बाइक रैली निकालने की आपने पर्मीशन मांगी वो पर्मीशन पुलिस की तरफ से नहीं दी गई और फिर भी आपने वो रैली निकाली और पहले शुरू में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था फिर एक आएक हिंसा शुरू हुई पुलि देखे हमने रैली निकाली पर्मीशन मांगी पुलिस कभी पर्मीशन देती नहीं अगर पुलिस के पर्मीशन के लिए आजमी बैठा रहेगा तो कोई एजिटेशन करी नहीं पाएगा हमने रैली निकाली हमारी रैली का रोड नंबर 66 से जहां वाइलेंस हुआ है उससे जब कोई नेता या कोई राजनितिक पार्टी किसी एजिटेशन का नेतित तो करती है ठीक है लोगों को जमा करती है तो क्या उस प्रदर्शन की उस रैली की जिम्मेदारी उस नेता या उस पार्टी की नहीं होनी चाहिए कि हालाद बत्तर ना हो कोई दंगा कोई फसाद ना हो लेकि जहां पर वाइलेंस हुआ वहाँ हम गए नहीं दूर तक नहीं गए हमारा कोई आजमी ने गया यह तो हजारों बीस यह जार आज में शड़कों पर खड़ाता वो किसी नेता की कहने से थोड़ा है अच्छा आपको क्या लगता है क्या हुआ था उस दिन देखिए जब दस बीस हजार पांच हजार दो हजार लोग कोई पत्थर मार देगा मैं तो बारती इंता पार्टी क कि एक मुद्दा हो चुका है ठीक है दिली विदानसबाद चुनाव का मुद्दा हो गया है आँ कह रही है BJP की कॉंग्रेस बताए क्या वो फिश्च प्रदरशन कारियों के साथ है क्या वो लाजक कद्धों के साथ है आप बताई ये क्या स्टैंड है देखे हिंसक प्रिदरसन या आराय जक्ता के साथ कोई भी नहीं हो सकता मैं भी नहीं हूँ मेरी पार्टी भी नहीं लेकिन अगर कुछ सड़क पर जाके अपने आप उसको करने लगे तो उसमें कॉंग्रेस का क्या अनुलमेंट आ गया और जहां तक कॉंग्रेस पार्टी की हैं यह जो एक जमसान इनोंने दिया हिंदु भाई बाहर साए हमें कोई दिक्कत नहीं आप उन्हें नागर रिखता दे दो लेकिन यह नासी में हमें प्रॉलम करेंगे मुसल्मानों पर अगर से काविजात ने मिले डाकुमेंट ने मिले तो उने प्रॉलम करेंगे हम उसका पर ड़लगे पेड़ियों को ऊठाड़ से कहते हैं उनकों कि उन्हें हैं को बनगेठें हो ड़ियता धरें उनकों कहिते हैं यह जो दो करें तो बोलते उसे बीड़ी को लना हैयं है अगर दिल्ली विधान सभा चुनाव का मुद्दा बनता है CAA NRC ठीक है तो आपको क्या लगता है कॉंग्रेस को फाइदा होने वाला है या नुकसान होने वाला है तो मुद्दे की बात नहीं हम तो इस लड़ाई को लड़ दे हैं और कॉंग्रेस पूरे देश में इस लड़ाई को लड़ दे है और जिसके साथ भी अन्याय होगा हम उसके साथ खड़े होगा, कौनरेस पार्टी उसके साथ खड़े होगा, हमें लगता है कि माइनिटे के लोगों के साथ इसमें जाती हुई है, उनको परसान करने के लिए छे साल होगे, बीजेप्यों को इसके लावा और कोई काम नहीं है, सिरफ हिंदू, मुसलमान, पाकिस्तान, कस्मीर, चौथी, पाच्वी बात हमने सुनी नहीं है, रोजगार पर कोई बात नहीं है, सीलिंग हो रही है दिल्ली में, लोग परसान है, उस पर कोई बात नहीं कर रहा है, महेंगाई पर कोई बात नहीं कर रहा है, इसी में सारे द कि जा ह Une partody कि के मुकाबले में हुपक्ष के पास कौछ बुच के तरह रहा कोई यह जा रहाटी निगुनती होーगी well सब्सक्राइब कर दोगों के दम पर सरकार पपलिक के पैसे के दम पर वो पांच साल मा एडूटीजमेंट करते रहे आप लोगों में जा के देखो ना लोगो अब मेरे इलाके में देखो ना पचासों के लिए टूटी पड़िये कुछ ठीक करने वाला नहीं कौन से डवलुम आपके बढ़े हो इस्टुएंट को बढ़े हो आपके इंप्रुमेंट हो तो बताओ कमरे बनाने से थोड़ा कुछ होता है अच्छा यह बताइए चौदरी मतीन की आपके हमने पोस्टर्स देखे इलाके में है ना तो आप थोड़े अब बुजूर्ग हुए है ना ओस्ट एप नमा डवरलत तो दिन बड़ रहा है थो तो में अफडेट शेहां क्यू नहीं है अब्डेट उजा ँच्हम हा ता जिन वारन ऑफ इन नम डिल गग अप फोगये अना चेहरा मिलाईं यह बआर मिला मैं इप Sowlings चईहां किंद स्च कूनल रहां अब्ली लिएंग उन बॉ को त्यव्य कह identify कि यह जो गलियों में का प्रचार होरह रहे हैं उसका अपने गाना सब्सक्राइब प्रचार भbble नहीं थ्याद नहीं थैन ऑच यह जगा यह समय क् 20 चाल रहा है तो कं आया कर दोड़ना मुझे है मझे गाना है जो मेरे फैमिली है जो मेरे बेटे हैं मेरा बेटा एक जी नीविज मैं भी है और जो कर रहे हैं वो सब उसको हड़ेल करणा है मिर्श यूरूत होती है भाता रहे हैं मैं उस पर बात कर लीटा हूं चलिए आपने हमें वक्त दिया इसके लिए बहुत शुक्रिया ये थे चौधरी मतीन है ना आठ तारिक को दिल्ली विधानसभा चुनावों के लिए वोटिंग होने वाली है ग्यारत आरिक को वोटों की गिंती होगी और नतीजे सामने आएंगे क्या होगा कैसे होगा तब देखा जाएगा लेकिन उससे पहले हम दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में जाएंगे केजडिवाल सरकार के 5 साल के काम काज पर लोगों का क्या कहना है क्या लगता है उन्हें काम हुआ है नहीं हुआ है कितना हुआ है क्या बचा रह गया है आगे आने वाली सरकार से वो अपने इलाके के लिए दिल्ली के लिए क्या उमीदे रखते हैं कि सब हम आपको लोगों से बात करके दिखाएंगे और जहां जगह मिली तो अटाइम का स्कोप हुआ वहाँ आपको उमीदवारों से भी मिलवाएंगे हमें देखने के लिए शुक्रिया इस तरफ मैं हूँ स्वाती और कैमरे के उस तरफ मेरे साथ ही राशिद